डियर फ्रेंड्स, आज से हमने जो है वो quick revision of HPTET previous year question paper का जीके सेक्शन जो है वो स्टार्ट किया है। तो आज हमारे पास पेपर है नवंबर 2019 का। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे विजिबल होगा कि बोलो ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया था। तो बोलो ऐप जो है वो आपका माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, फ्लिपकार्ट या फिर एप्पल। तो इसमें गूगल के द्वारा जो है वो माइक्रोसॉफ्ट लॉन्च, सॉरी, जो आपका बोलो ऐप था वो लॉन्च किया गया था। सेकंड आता है आपका वर्ल्ड कैंसर डे जो है वो कब ऑब्जर्व किया जाता है। तो मैंने आपको क्लास में भी बताया था कि एक क्वेश्चन जो है वो आपका डे से रिलेटेड जो है वो पूछा जाएगा। तो वर्ल्ड कैंसर डे जो है वो आपका चार फरवरी को जो है वो मनाया जाता है। और इसकी थीम क्या थी 2022 के लिए, जल्दी से कमेंट करके सभी जो है वो आंसर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए कि वर्ष 2021 में प्रस्तावित महिला विश्व कप का आयोजन जो है वो किस देश में होगा। तो ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि उस टाइम पे इस क्वेश्चन का जो आंसर था New Zealand, option number A आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए द कैपिटल ऑफ ऑस्ट्रेलिया. तो कैपिटल से भी एक क्वेश्चन जो है वो आपको आएगा ही आएगा, तो कैपिटल का टॉपिक भी आपने पढ़ के जाना है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया की जो कैपिटल है वो है कैनबरा। ऑप्शन नंबर सेकंड इसमें आपका सही आंसर आ जाएगा। और इसका जो डिटेल वर्जन है उसको हम डेली अब जो है वो फोर पी एम जो है वो स्टार्ट करेंगे। चार बजे जो है वो अब जीके की क्लास आपकी लाइव जो है वो यूट्यूब पे रहेगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। तो ये क्वेश्चन जो है वो गलत हो गया था, इसमें ऑप्शन जो है वो गलत दे रखे थे, फिफ्टीन करोड़ जो है वो आना था इसमें। नेक्स्ट देखिए, ice cream is separated by milk which of the following process. तो दूध से मक्खन जो है वो अलग करने की विधि को हम क्या कहते हैं? तो सेंट्रीफ्यूगेशन, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नाबार्ड क्या है? तो नाबार्ड एक समिति है, बोर्ड है, बैंक है या फिर एक, एक सहकारी सभा है। तो आपको पता होना चाहिए नाबार्ड जो है वो एक क्या है, बैंक है। ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही आंसर था। नेक्स्ट देखिए, Trigarta was derived into two parts of Nagarkot and second is your Jalandhar. Option number C आपका सही आंसर आ जाएगा। जो आपका त्रिगर्त था इसका एक भाग जो है वो नगरकोट था, तो दूसरा भाग जो है वो इसका जालंधर में था। नेक्स्ट देखिए, The removal of president from office is to be a accordance with article dash of the constitution. संविधान के डैश अनुच्छेद की अनुरूपता के से राष्ट्रपति को पद से निष्कासित किया जा सकता है। तो राष्ट्रपति को पद से निष्कासित करने के लिए जो संविधान में आर्टिकल बना है वो article number 61, option number C आपका सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, रमणीय गांव मलाना जो है वो सर्वमान्य शासक कौन था उसका, जो आपका which of the unquestioned ruler of pictures of Q village Malana. तो मलाना का जो आपके पास क्या था सर्वमान्य शासक था वो था जामलू। जामलू देवता की जो वो पूजा करते थे। ऑप्शन नंबर ए इसका आपका सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, Minjar fair is the important celebrate in Chamba district, what does Minjar represent for. तो चंबा मिंजर मेला चंबा जिले का में मनाए जाने वाला एक महत्वपूर्ण मेला है। तो मिंजर किसके लिए जो है वो निरूपित किया जाता है, तो सभी को पता होना चाहिए, मक्की के फूल। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, Atal new India challenges programme was launched on. तो अटल न्यू इंडिया प्रोग्राम जो लॉन्च हुआ था ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो उस टाइम इसका जो आंसर था option number C, according to the official answer की ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर था। नेक्स्ट देखिए, किस वर्ष ईसा मसीह जो जो है वो सूल पे चढ़ाया गया था? तो ईसा मसीह को जो है वो सूल पे चढ़ाया गया था, option number A 33 AD. Next देखिए, हिमाचल प्रदेश में मृकुला देवी मंदिर जो है वो कहाँ पे स्थित है? उदयपुर, काजा, केलांग या फिर स्पीति। तो ऑप्शन नंबर ए उदयपुर जो है वो आपका लाहौल स्पीति आंसर जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, रिवालसर में किस बौद्ध भिक्षु का जन्म हुआ था? तो किस बौद्ध भिक्षु का जन्म हुआ था कहाँ पे? रिवालसर में। तो पद्म संभव जो है वो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, my unforgettable memories, my unforgettable memories के जो आपके पास लेखक थे वो कौन थे? तो आपको पता होना चाहिए इसके जो लेखक थे वो थे आपकी Mamata Banerjee. Option number B आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो इसी तरह डेली हम जो है वो एक क्वेश्चन पेपर जीके सेक्शन जो है वो ज़रूर डिस्कस करेंगे और डिटेल वर्जन के लिए डेली लाइव टेस्ट जो हमारे जैसे प्रयास सीरीज़ जो है वो कंडक्ट करवाई गई थी, उसी तरह से हमारी प्रयास सीरीज़ वन बाई वन पॉइंट टू जो है वो जल्द ही आप लोगों के लिए लेकर आएंगे। तो डेली जो है वो चार बजे आपकी जो है वो क्लास रहेगी यूट्यूब पे।
Thank you so much, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।